Hello friend, this is Manish, welcome to Sir Classes. Subscribe करें सर क्लासेस को, प्रेस करें बेल आइकन को ताकि सही समय पर आपको वीडियो मिल सके। आज की इस वीडियो में बात करूंगा पियाजे की learning theory के बारे में, जो सारे teaching exam के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आज वीडियो को अंत तक देखना, इसमें मैंने आप लोगों के लिए complete notes with easy explanation, come important point के साथ डील किया हूं। तो वीडियो को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। तो बिना डिले किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में बात करूंगा जीन पियाजे की learning theory के बारे में, जो काफी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, ठीक है। learning theory जीन पियाजे का जो आप चाइल्ड एंड डेवलपमेंट में जो पढ़ा था आपका, आपने जीन पियाजे का कॉग्निटिव डेवलपमेंट, तो according to cognitive development learning भी क्या होता है, एक स्टेज में चलता है। किनका मानना था? जीन पियाजे का। ये बहुत बड़े साइकोलॉजिस्ट थे, ये स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते थे और इन्हों इनका जो थ्योरी है एक चाइल्ड के सराउंडेड, मतलब चाइल्ड के इर्द गिर्द घूमता है, ठीक है। तो इनका जो मानना था कि बच्चे के अंदर एक्सपीरियंस, डूइंग, यानी जो लर्न करता है वो डूइंग, मतलब खुद से कर कर बच्चा सीखता है, एक्सपीरियंस से गेन करता है किसी चीज को। तो ये सारी चीजें, ये पॉइंट जो पियाजे साहब ने कहा था, उस सारे पॉइंट को हम लोग कॉग्निटिव के अकॉर्डिंग देख लेते हैं, ठीक है। तो उससे पहले वीडियो स्टार्ट करें, जिससे पहले आपको मैं बता दूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज, और लाइक करें और शेयर करें, ताकि मेरे का जो मेरा जो एनर्जी होता है बूस्टअप रहेगा और आपको मैं वीडियो डालते रहूँ और मेरे चैनल के साथ बने रहें आप लोग, ठीक है। तो वीडियो में जो मैं बताने जा रहा हूँ टॉपिक, ये आप बिना स्किप किए अच्छे से पूरी लास्ट तक देखना वीडियो, ताकि पूरी कंसेप्ट समझ में आ जाए, ओके। तो पियाजे जो मेनली फोकस करते थे चिल्ड्रेन पर, ठीक है। और सेकेंडली ही टॉक्ड, उन्होंने जो पहली बात mainly he focused on children and then he talk about development, ठीक है, and then rather learning, okay. Thirdly he thirdly he is cyclic stage theory. तो पियाजे जो थे, इनका जो मतलब थ्योरी जो था, ये तीन चीज़ों पर बेस्ड था। स्कीमा, यानी स्कीमा कह सकते हैं एक प्रकार का जो हमारा योजना होता है, आइडिया होता है ना, the build, इसको स्कीमा जो it is the building block of knowledge like Lego, okay. Second, adaptation process, okay, this allow the learning learner, इसमें क्या होता है एडेप्टेशन प्रोसेस में कि allow the learner to transition from one stage to another, यानी इसमें आ जाएगा इक्विलिब्रियम, एसिमिलेशन एंड एकोमोडेशन, ये सारे प्रोसेस एडेप्टेशन प्रोसेस में आएगा। मतलब इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि आपको संतुलन करना, एसिमिलेशन फिर चीज़ों को मतलब एसिमिलेट करना, मिलाना, मिश्रण करना, एंड एकोमोडेशन फिर उसको एक्सेप्ट करना, उस परिस्थिति को हम लोग को स्वीकार लेना, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट को हम लोग इसमें क्या करेंगे, डील करेंगे। स्टेजेस कॉग्निटिव डेवलपमेंट का जो था, जो उसी अकॉर्डिंग लर्निंग डेवलपमेंट का चलता है। मतलब पियाजे साहब ने कहा था कि भाई कॉग्निटिव जो मतलब लर्निंग होता है वो रैंडमली नहीं आता है, ये एक सीक्वेंस ग्रेजुअली एक सीक्वेंस में चलता है, ठीक है। तो सेंसरी मोटर में क्या बच्चा सीखता है, प्री ऑपरेशनल स्टेज में बच्चा क्या सीखता है, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में बच्चा क्या सीखता है और फॉर्मल ऑपरेशनल में, और सभी का एज क्या होता है, ड्यूरेशन क्या होता है, हम लोग देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो पहले स्टार्ट करते पियाजे का स्कीमा क्या होता है, जिसको स्कीम्स भी स्कीम्स भी बोला जाता है, ठीक है, स्कीमा स्कीम्स, ओके। तो ये सारे चीजों को देख, इसमें बोल कह रहा है कि the child develop a mental pattern, यानी चाइल्ड जो डेवलप, चाइल्ड में जो डेवलप होता है वो एक एक मेंटल पैटर्न से उसका डेवलपमेंट होता है, टू अंडरस्टैंड, है ना, टू अंडरस्टैंड his और हर वर्ल्ड, है ना। तो जो दुनिया को समझने के लिए या फिर की चीज़ों को जानने के लिए उसका एक पैटर्न होता है, ठीक है। The child can use other templates या patterns, adapt it and use it in cooperation with his और हर ओन स्कीमा, है ना। इस पैटर्न को मतलब एडप्ट करने के लिए, समझने के लिए, है ना, own schema that was constructed using their own experience. कह सकते हैं कि एक जो होता है, मतलब कह सकते हैं कि चाइल्ड जो डेवलप करता है, एक डेवलप होता है उसका में अप जो दुनिया को अंडरस्टैंड, मतलब दुनिया को समझने के लिए एक पैटर्न डेवलप होता है। और चाइल्ड जैसे यूज अदर टेम्पलेट या पैटर्न, जो अदर टेम्पलेट या पैटर्न को यूज करता है, adopt it and use it in the cooperation with, उस चीज़ों को एडॉप्ट करता है, ठीक है। अदर चीज़ मीन्स कहने का मतलब होता है कि उन स्कीमा एंड किसके कॉपरेशन से, स्कीमा से, और construct using their own experience, और एक एक्सपीरियंस को मतलब अपने एक्सपीरियंस से एक चीज़ों को using their own experience construct करता है। इसको ऐसे एकदम सिंपल वे में समझते हैं कि जब एक क्या करता है, एक आ, मतलब उसके दिमाग में पहले से बैठ रखा है कि एक उड़ती हुई चीज क्या होती है, चिड़िया होती है। लेकिन जब अचानक एक फ्लाई जाता है, फ्लाई फ्लाइट उड़ता है, तो उसको भी बच्चा क्या बोलता है कि एक एक प्रकार का वो चिड़िया है, तो क्या कहता है कि ये चिड़िया उड़ रहा है। लेकिन बगल में अगर कोई व्यक्ति खड़ा रहता है तो उसको समझाता है कि बेटा ये चिड़िया नहीं है, प्लेन है। तो उसको समझा कर बताता है। तो पहले से उसके अंदर अंदर में एक योजना, एक आइडिया, एक मतलब बोल सकते स्कीमा बना हुआ है कि भाई वो उड़ती हुई चीज क्या होती है, एक प्लेन होती है। लेकिन बताने के बाद कि उसको डिफ्रेंशिएट एक कैटेगराइज किया गया, कैटेगराइज करने के बाद उसको मतलब बोला कि सभी उड़ती चीज चिड़िया नहीं होती है, ये प्लेन है। तो इस प्रकार का एक स्कीमा बनता है। फिर उसको एक्सपीरियंस से या फिर किसी की बताने से वो एकोमोडेट करता है, यानी this experience have be acquired through, है ना, वो एसिमिलेशन से बैलेंस या मिलान करता है, एकोमोडेट करता है, ठीक है। तो अब पियाजे की इक्विलिब्रियन इक्विलिब्रेशन क्या होता है, इस सारी चीजों को देखते हैं।
Piaget equilibration जो होता है इसमें कि इक्विलिब्रेशन जो होता है इसमें चार, अ, मतलब part of all cognitive stages. Uh, it urge the child on through the stage of the learning theory. Assimilation cause a shift in world view, है ना, assimilate cause a shift in a world view. If the schema isn't developed, यदि स्कीमा डेवलप नहीं होता है या डेवलप्ड इनफ, मतलब पर्याप्त डेवलप नहीं होता है स्कीमा, टू अलाउ एसिमिलेशन या accommodation occur. In a accommodation the schema need to be adapted. Okay, once the schema has been changed, it returned to equilibrium. Therefore, learning is a constant cycle of assimilation, accommodation, equilibrium, है ना, एसिमिलेशन एंड सो ऑन। तो ये सारी चीज़ों को मतलब कह सकते हैं इक्विलिब्रियम का मतलब बैलेंस करना, यानी, अ, इक्वल, अ, जैसे पहले वाले नॉलेज जो पहले स्कीमा जो बना के रखा था, फिर न्यू स्कीमा, दोनों में जो बैलेंस करता है, है ना, ओ, अ, अ, उसके बाद एसिमिलेशन होता है, उसके बाद एकोमोडेट करता है, यानी बैलेंस करता है, समझने की कोशिश करता है, दोनों पहलुओं को बैलेंस करता है, फिर उसको मिलाता है, एसिमिलेट करता है, और फिर न्यू एरिया में न्यू चीजों में क्या करता है, एकोमोडेट करता है। ओके, ये सारी चीजें पॉइंट यहाँ पर क्लियर हो। हो, उसके बाद पियाजे स्टेजेस, अब पियाजेस की स्टेजेस देखते हैं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी कॉग्निटिव, अ, लर्निंग डेवलपमेंट। ओके, इस कॉग्निटिव या कॉग्निटिव लर्निंग डेवलपमेंट को चार भाग में बांटा गया। पहला सेंसरी स्टेज, जिसको जीरो से टू इयर्स स्टेज है ना, इसका जो आपका नेक्स्ट जो स्टेज है आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज, इसको जो एज है इसका ड्यूरेशन आपका टू दो साल से सेवन इयर्स ओल्ड बच्चे को इसको यानी प्री ऑपरेशनल स्टेज में डाला गया है। स्टेज कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में डाला गया सेवन से इलेवन इयर्स के बच्चों को, और आपका मतलब जो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज जो है ये आपको इलेवन से ऑनवर्ड। ओके, तो पहला हम बात करते हैं सेंसरी मोटर का, तो इसको जीरो से टू इयर्स की बात हो गई। Baby are born into world, है ना, बेबी जब जन्म होता है तो immediately becomes aware of their surrounding through their senses, अपने सेंस से अवेयर मतलब अवगत होने की कोशिश करता है, अवगत रहता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें इसमें these senses include the sense of hearing, और सेंसेस मतलब सुनना, स्मेल, साइट देखना, टच एंड टेस्ट, ये सारे सेंसेस होते हैं ना, पांच प्रकार के जिसको हम बोल सकते हैं sense organ, five sense organ. Okay, they explore the world through the movement of their body, है ना, the explore the world through the movement, अपने बॉडी की मूवमेंट से एक्सप्लोर करता है वो, which are reflex movement at first, है ना, पहले रिफ्लेक्स मूवमेंट, पहले रिफ्लेक्स करता है अपने बॉडी को, it turn into exploratory movement later on it the stage, है ना।
रिफ्लेक्स मूवमेंट को किसमें चेंज करता है, एक्सप्लोरेटरी मूवमेंट। जैसे कैसे कि इसमें द डिस्कवर टेक्सचर्स, है ना, टेक्सचर्स, रिकॉग्नाइज पीपल्स, और तालियां जब बजाता है लोग तो चुप होना, फिर रोना, अकेलापन होने पर ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करना, and different different site and लोगों को मम्मी पापा के वॉइस को रिकॉग्नाइज करना, ये सारी चीज़, इमोशन को फील करना, ये सारी लर्न, ये सारी चीज़ें को लर्न करता है इस स्टेज में। इससे ज़्यादा ये नहीं कर सकता, लेकिन ये सारी चीज़ें जो आते हैं, टेक्सचर, रिकॉग्नाइज पीपल, वॉइस को पहचानना, सीखना, है ना, वॉइस थोड़ा बहुत अ, क प म करना, इस तरह से कुकुआना, ये सारी इस सभी जो लर्निंग होंगे ये जीरो से टू इयर्स में आ जाएंगे, ठीक है। कर, अब बात करते हैं प्री ऑपरेशनल स्टेज का। इसका जो एज ड्यूरेशन है टू से सेवन इयर्स ओल्ड। इसमें बच्चा जो होता है establish the object remain reality regardless whether one can sense it through any of five senses, है ना। पांच सेंसेस की मदद से वो आगे सोचता है, समझता है, कैसे देखते हैं। From this point onward the stage learning theory include the development of language skill and abstract thinking. This is done, this is done through various means such as imitation, मतलब देख को कॉपी करना, इमिटेट करना, ड्राइंग करना, imagination, mental imagery, imagery and verbal expression, thought evocation. ये सारे चीज जो यूज तो पांच सेंस ऑर्गन्स का जो यूज है वो ब्रॉड एरिया में आप यूज करेगा, है ना। तो उसके बाद जो आता है इसमें एक सबसे बड़ी चीज़ है बच्चे के अंदर में एगोसेंट्रिक पर्सपेक्टिव का डेवलपमेंट होता है। इसमें क्या होता है, बच्चे जो बोलता है, कहता है कि भाई जो मैं कह रहा हूँ ना वही सही है, यानी और इसके अलावा कोई दूसरी दुनिया नहीं। इसके अंदर में एक इगोसेंट्रिज्म प्रोस्पेक्टिव का जनन होता है, मतलब जन्म होता है। और इसमें बच्चे के जो मान लेते हैं आप टू प्लस थ्री आप बोलते हो फाइव होता है, तो वो बच्चा इस एज में थ्री प्लस टू फाइव हो सके तो ना करे। तो ये सारे चीज़ें प्रॉब्लम यहाँ पर आती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं, और सबसे बड़ी चीज़ है ईगोसेंट्रिक प्रोस्पेक्टिव, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा सीटेट एस्टेट एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। इसका सेवन से इलेवन ईयर्स को डाला गया है। इस स्टेज में the cognitive development of the child demand a less egocentric. धीरे धीरे ईगोसेंट्रिक जैसे समझ बढ़ती है तो बच्चा जानता है कि नहीं जो मैं कह रहा हूँ उसके अलावे भी आंसर हो सकता है, और भी आंसर हो सकता है ना, और भी बड़ी दुनिया है। ये सभी चीज़ें धीरे धीरे ईगोसेंट्रिक अप्रोच लेस होते चला जाता है। The child becomes more concrete and logical in their thinking. As more उनका थिंकिंग पावर धीरे धीरे कॉन्क्रीट यानी मजबूत होते जाता है, पत्थर के तरह कह सकते हैं, मतलब समझ सकते, अंडरस्टैंडिंग डेवलप होता है। A more rational being, they are able to understand aspect, चीज़ों को समझने लगते हैं इस स्टेज में बच्चे। दिस मीन्स, और ये जो टू प्लस थ्री जो पिछले स्टेज में था ना वो नहीं कर पा रहे थे, फाइव कर रहे थे फाइव, और और अब फाइव प्लस मैं बता रहा था आप सभी को कि इसमें जो प्री ऑपरेशनल स्टेज, तो प्री ऑपरेशनल स्टेज में बच्चे टू प्लस थ्री फाइव कर रहे थे, लेकिन थ्री प्लस टू जो है ना फाइव नहीं कर पा रहे थे। वही चीज़ यहाँ पर डेवलप हो जाती है। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज में थ्री प्लस टू अब फाइव वो करने लगेंगे, है ना। माने प्री ऑपरेशनल स्टेज से यहाँ पर बच्चे ज़्यादा और अच्छे तरीके से चीज़ों को करने लगते हैं, समझने लगते हैं। This means that an object can remain same even if it change shape, size, है ना, इफ, uh, हाइट और वॉल्यूम। जैसे कि ऑब्जेक्ट वो अंडरस्टैंड करते सच एज वाटर, चीज़ों को समझ, जैसे शेप कैसे चेंज हो रहा है, ये सारे चीज़ों को समझने लगते हैं। थोड़ा डेवलपमेंट का जो लेवल होता है ना प्री ऑपरेशनल से कॉन्क्रीट में वो बढ़ जाता है। इसका एज तो आप लोगों ने जान लिया सेवन टू इलेवन ईयर्स। ओके, अब बात करते हैं ऑपरेशनल स्टेज का। इसका जो एज ड्यूरेशन है इलेवन ईयर्स टू एडल्टहुड तक। The eleven years old now has many skills to build upon. Okay, this is the operational stage where the child establish the final cognitive learning skills that include, इसमें हाइपोथेटिकल स्किल्स डेवलप हो जाता है। बच्चे ज़्यादा एक गोल को सेट करते हैं, उसके अकॉर्डिंग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। They are now able to use deductive reasoning, analyze situation and other aspect of the environment. The 11 year old into adulthood. अब बच्चा एडल्टहुड में मतलब जाने को होता है, can now find possible solution and new theory based on prior knowledge. कह सकते हैं कि इसमें जो भी नॉलेज है, इसमें बच्चा क्या करता है आ, कि अपना जो अपना सेल्फ पहचान बनाना चाहता है, है ना, बेस्ट से बेस्ट वर्क करना चाहता है, चीज़ों को ज़्यादा मतलब दिमाग का जो स्टेबिलिटी धीरे धीरे क्या होने लगती है, बढ़ने लगती है, चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से करने की जो स्किल डेवलप होने लगता है। ये सारे पॉइंट जो होते हैं ना ऑपरेशनल स्टेज में बच्चे का डेवलप होने लगता है स्किल। ओके, तो ये सारी चीज़ सीखने लगते हैं, चीज़ों को सीखना जैसे बाय लर्निंग बाय डूइंग तो है ही, साथ में साथ दूसरे को करते हुए देखकर वो खुद सीखते हैं, ये सारे चीज़ों को इमिटेट करते हैं, इनगल्फ करते हैं, ग्रैप्स करते हैं, ग्रैप्सिंग पावर जो होती है बढ़ जाती है, पकड़ने की पावर बढ़ जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि how can Piaget theory be used in the classroom and why Piaget theory is so important. तो जैसे why school are divided into, अगर ये क्वेश्चंस को देखा जाए कि पियाजे थ्योरी को क्लासरूम में कैसे, तो आज हम क्लासरूम में जो हम स्टडी करते हैं इसीलिए पियाजे का जो थ्योरी को यूनिवर्सल यूजेज बोला जाता है। ठीक है, तो जैसे आज हम लोग स्कूल में जो क्लास को डिवाइड किया जाता है, क्यों किया जाता है? इसीलिए किया जाता है कि भाई बच्चे का जो मेंटल स्टेज होता है, कॉग्निटिव स्टेज जो होता है, आप दो से सात साल के बच्चों को आप अठारह साल के कंसेप्ट आप नहीं बता सकते। अगर बताते हो तो समझ नहीं पाएंगे, उनका माइंड जो होता है ना वो कैप, उनके पास उतनी कैपेबिलिटी नहीं होती है वो चीज़ों को कैच कर सकते हैं। एक्सेप्शनल किसी किसी में होता है, लेकिन सब में ये चीज़ नॉर्मली देखने को नहीं मिलता। इसीलिए ये पियाजे की थ्योरी यहाँ इंपॉर्टेंट हो जाती है। There are distinct division cognitive develop program different ages group, तो अलग अलग प्रोग्राम को एक एजेस ग्रुप के अनुसार क्या कर दिया, बांट दिया जाता है। This is seen explanation above through four stage. आप, आप हम लोगों ने जो फोर स्टेजेस देखा, सेंसरी, प्री ऑपरेशनल, कॉन्क्रीट और फॉर्मल ऑपरेशनल, सारे पॉइंट को देखते हुए हमने लोगों ने देखा किस स्टेज में बच्चा कितना सीख रहा है, कितना लर्न कर रहा है। The role of teacher in the classroom is to guide the student through the cognitive stage. तो इस, अब टीचर्स का यहाँ रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बच्चों को गाइड उसके कॉग्निटिव स्टेजेस के अनुसार लर्न करें, ठीक है, द टीच करें। The student should be engage actively participate by providing their own idea, given their own opinion and making suggestion. यहाँ पर बच्चों को एंगेज करना, उनकी अपने आइडिया को उन्हें लर्निंग बाय डूइंग करने की अपॉर्चुनिटी देना है, ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें खुद को करवाने की कोशिश करना, प्रैक्टिकल करवाने की कोशिश करना। The various stage cognitive development will also dictate what supplementary material will be required for each classroom. The most important part of application would be hand-on ex- experience for students. Okay. अब यहाँ पर it is the means of guiding teacher and other educator guide student through their cognitive. तो यहाँ पर यही बोला गया है कि हमें अकॉर्डिंग टू कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अनुसार हम लोग क्या करते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं। इसलिए पियाजे का थ्योरी इंपॉर्टेंट हो जाता है और हम लोग आज के ड्यूरेशन में पियाजे की थ्योरी को फॉलो कर रहे हैं और वाइगोत्स्की का भी फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। I hope आपको मैं वाइगोत्स्की का थ्योरी बता दिया हूँ। आप मेरे वीडियो को अगर किसी ने वाइगोत्स्की थ्योरी लर्निंग का नहीं देखा है तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। Thank you for watching my this video.